हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसी जड़ी बूटी के विषय में जो खरपतवार के रूप में देखी जाती है। इसका प्रयोग सभी नहीं जानते हैं। दोस्तों, हमारे वहाँ इसको भारंगी, ayurveda में इसको भारंगी नाम से जाना जाता है दोस्तों, लेकिन हमारे देहात क्षेत्र में इसको भटवासी के नाम से जाना जाता है दोस्तों। हमारे वहाँ रोड के किनारे बहुत सारा देखने को मिलता है, जंगलों में बहुत सारा देखने को मिलता है दोस्तों। आज हम बात करेंगे इसके गुणों के विषय में, इसको किस प्रकार से प्रयोग करने से, क्या प्रयोग करने से कौन सी बीमारियाँ ठीक हो जाती हैं। तो दोस्तों चलिए आगे हम बताने जा रहे हैं, वीडियो में आगे तक बने रहें। उससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आती हो, जानकारी पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों। इसके पत्ते, छाल और जड़ें दोस्तों वात और कफ को दूर करने के लिए बहुत ही रामबाण औषधि के रूप में प्रयोग की जाती है। दोस्तों, जिनको भूख नहीं लगती, भूख को बढ़ाने के लिए, बुखार को ठीक करने के लिए या शरीर में किसी भी प्रकार का कफ, वात रोग जैसे गठिया, सूजन, किसी भी प्रकार की सूजन को ठीक करने के लिए इस भारंगी की प्रयोग की जाती है, जिससे बहुत जल्द ही हमें इन सारे रोगों से छुटकारा मिल जाता है। आपको बता दें कि इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटी टॉक्सिस और एंटीसेप्टिक, एंटी एपेटाइजर और एंटी एंट्रेजन गुण बहुत ही प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। सारे रोगों को दूर करने में इसका बहुत ही अहम रोल होता है दोस्तों। दोस्तों, यदि किसी भी प्रकार का घाव हो गया है, कट गया है, छिल गया है, वह घाव आपके भर नहीं रहे हैं, तो इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटीसेप्टिक गुण पाए जाते हैं दोस्तों, जो घाव को भरने में बहुत ही मददगार साबित होते हैं। इसके पत्तों को ले करके पीस करके लुगदी की तरह बना करके दोस्तों, जहाँ भी चोट लगे या घाव हैं उस पर लगाने से तुरंत ही दर्द, जलन, घाव भर जाते हैं।
भारंगी श्वसन संबंधित रोग जैसे पुराने समय से चला आ रहा ashthma, dama, फेफड़े में जमा हुआ बलगम को बहुत ही जल्दी, बहुत ही आसानी से शरीर से बाहर निकालने में प्रयोग की जाती है दोस्तों। को काढ़े के रूप में प्रयोग की जाती है। ये पत्तों का काढ़ा बना करके प्रयोग करने से दोस्तों अस्थमा, खांसी, बवासीर जैसी खतरनाक बीमारियाँ बहुत ही जल्द ठीक हो जाती हैं। इसका प्रयोग करके किसी भी प्रकार के चर्म रोगों को भी ठीक किया जा सकता है। दोस्तों, जानकारी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें।